Hello, welcome in Plant Paradise by Shakti. जैसा आप देख रहे हैं, आज मैंने एक ट्रे बना, ट्रे गार्डन बनाया है, का DIY किया है। एक्चुअली गणेश जी अब आने वाले हैं, तो मैंने एक छोट कम प्राइस में मैं ये ट्रे तैयार की, मैंने किया है। मात्र शायद वन फिफ्टी रुपीज़ लगे होंगे और बहुत सारे सामान जो थे वो घर के ही थे, जो पड़े हुए थे वेस्ट में। तो वेस्ट आउट कहते हैं ना, बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट, तो हमने आज वही चीज़ इस्तेमाल किया हुआ है। ये जो ये जो आप फ्रेम देख रहे हैं ये बहुत पुराना फ्रेम है और ये कुछ प्लास्टिक की थैली, फेरी लाइट और एक गणेश जी की मूर्ति। तो ये मैंने स्टोन पेबल्स है, ये वर्मी कंपोस्ट है, ये वुड चारकोल आप देख रहे हैं और ये कोकोपीट जो मैंने धो के रख दिया था, जो मॉइस्ट है अभी, और ये मार्बल स्टोन डस्ट है, ये भी घर पे पड़ा हुआ था जो मैं अक्सर फर्टिलाइजर में यूज करती हूँ इसका। ये मोरम है जो कि घरों में काम होता है तो जब वो बालों को जब चालते हैं ना तो ये निकल जाता है। देखिए मैं एडहेसिव के द्वारा इस पे ये लेस को चिपका दूंगी पूरे में। ये एडहेसिव वही है जो हम लोग सूज वगैरह चिपकाते हैं ना कभी-कभी, तो उसके उसका ही बचा हुआ वही था ये, तो मैंने उसका ही यूज़ कर लिया इसमें। और ये मेरा लेस लग चुका है फ्रेम पे, देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है ये। वैसे हम लेडीज़ को तो यही अच्छा लगता है ना कि, कि पैसा भी कम लगे और चीज़ भी अच्छी बने, तो शायद संतुष्टि मिलती है। तो ये मेरा ये फ्रेम एक तरह बन के तैयार हो गया। ये देखिए, ये ट्रे को मैंने उल्टा रख के इससे एक इंच बड़ा मैंने प्लास्टिक काटा है। प्लास्टिक क्यों काटा कि मैं लेयर को सेपरेट करना दिखाना चाहती थी, इसलिए मैंने प्लास्टिक काटा और उसमें सुई से छेद कर दिया बहुत सारे। और ये मैं सबसे नीचे स्टोन पेबल बिछा दिया है मैंने और उसके ऊपर मैं जो प्लास्टिक कट किया था वो डाल रही हूँ। ये फर्स्ट लेयर मेरी स्टोन पेबल्स की हो गई। ये आपको आसपास कहीं भी काम लगता है तो मिल जाता है आराम से। और इसके ऊपर प्लास्टिक बिछा दिया जिससे आपकी लेयर सेपरेट आपको दिख रही है बिल्कुल। नहीं यदि बिछाएंगे यदि ना तो ये स्टोन डस्ट पूरा अंदर तक चला जाएगा।
और उसके बाद फिर मैंने एक लेयर प्लास्टिक बिछाया और उसमें सॉयल डाल दिया और उसके ऊपर ये मैं मोरम डाल रही हूँ ताकि ये मिट्टी के मॉइस्चर को बना के रखेगा, क्योंकि पानी हमको स्प्रे के द्वारा ही डालना है इसमें। और मैं ऐसे ही पौधे लगाऊंगी। देखिए ये मेरा फ्रेम बन लग गया है अब ट्रे में, और ये फेरी गार्डन मैंने लगा दिया इसके चारों तरफ, फेरी सॉरी फेरी लाइट मैंने इसको लगा दिया है। और जो एक्स्ट्रा बचे हुए थे, प्लास्टिक जो बचा हुआ था उसको मैंने कट कर दिया है। ये अगावे का प्लांट है जो बहुत निकले हुए थे हमारे अगावे में, तो मैंने उसको ले लिया क्योंकि ये बहुत ही हार्डी प्लांट है, जल्दी मरते भी नहीं हैं और चलते हैं काफ़ी अच्छे। और ये आप जो ग्रीन ग्रास देख रहे हैं ना, जो हमारी आर्टिफिशियल ग्रास जो आती है ना, जब उसको कट करते हैं तो ये बहुत सारा निकलता है, तो हमने उसी को इकट्ठा करके रखा हुआ था जिसका यूज मैं कर रही हूँ। और ये जो गणेश जी जिस पे हमने बिठाया है आप वो देख रहे हैं, तो हम लोग अक्सर जब कभी ज्वेलरी लेते हैं तो अंगूठियों में, अंगूठियाँ जो आती हैं डिब्बे में आती हैं या इयरिंग डिब्बे में आती हैं, मैंने उसको उसका ही इसमें यूज किया हुआ है। और ये मिनिएचर जो देख रहे हैं हाउस का, ये भी बहुत पुराना था। और इस तरह से देखिए, ये विदाउट लाइट के आप देख रहे हैं और अब लाइट के बाद आपने देखा इसको। तो एक छोटे से गणपति जी हमारे बन के तैयार हो गए हैं। बस इसमें सावधानी ये रखनी है कि आप पानी अब स्प्रे से डालें और कभी कभार एक आध एक बार महीने में एक बार धूप दिखा दें तो चलेगा। बहुत हार्डी प्लांट है ये और बहुत सस्ते समय में, बहुत सस्ते में और बहुत कम समय में ये बन के तैयार हो गया है। और अच्छा लगा हो तो please like and subscribe my channel. Thank you for watching. Thank you.